Hello friends, welcome to UGMITIAN 2.0 YouTube channel. तो आज इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं जो DC Motor का Constant Torque zone and constant power zone क्या होता है। ये ज़्यादातर इंडस्ट्री में एप्लीकेबल होती है, इंडस्ट्री में इसका जो यूटिलाइजेशन बहुत ज़्यादा होता है। सो ये चीज़ जानना बहुत ज़रूरी होती है। सो यहाँ पे फ्रेंड आप लोगों को दो चीज़ देखनी है, एक है Constant Torque zone में अगर मोटर चलानी है तो कैसे चलाएंगे, दूसरा है अगर Constant Power zone में मोटर को चलानी है तो कैसे चलाएंगे। सो यहाँ पे आपको दो चीज़ याद रखनी है। एक होती है मोटर को हम लोग अप टू बेस स्पीड के अंदर वेरी करेंगे, एंड दूसरा है मोटर को हम लोग एबोव बेस स्पीड में इसको वेरी करेंगे स्पीड को, ठीक है। सो ये है दो चीज़। So up to base speed में मोटर चलेगी Constant Torque zone में, ठीक है। तो एबोव बेस स्पीड है उसमें चलेगी मोटर Constant Power zone में, ठीक है। सो ये है दो चीज़। तो इसमें इसको हम लोग कैसे करेंगे, सो ये बहुत इजी चीज़ जानने के लिए आपको करना पड़ेगा। जैसे कि आप लोग को पता होगा A N is directly proportional to E B upon phi, ठीक है। ई बी जो है आपका बैक ई एम एफ है और इसको हम काउंटर ई एम एफ भी बोलते हैं, ठीक है। सो अगर हमको स्पीड बढ़ानी है, ठीक है, यानी अप टू बेस स्पीड, तो ई बी को हमको बढ़ानी और घटानी पड़ती है, ठीक है। और यहाँ पे फ्लक्स अगर हम घटाएंगे तो स्पीड क्या है वो एबोव बेस स्पीड में चला जाएगी। यही है बेसिक कॉन्सेप्ट। यहीं पे लिख दिया है जो ई बी का फॉर्मूला यानी बैक ई एम एफ का जो फॉर्मूला है V A armature voltage minus I A of armature current and armature resistance divided upon divided to K T phi, ठीक। सो यहाँ पे देख लीजिए फ्रेंड, यही चीज़ लिखा है। अप टू बेस स्पीड में हमको मोटर का जो फ्लक्स है ये Constant Torque zone में चलेगा, इसलिए हमको फ्लक्स कांस्टेंट रखना पड़ेगा, ठीक है। और इसका जो rated value of field current है उसको भी कांस्टेंट रखना पड़ेगा, क्योंकि अगर करंट वेरी करेंगे तो फ्लक्स भी उसी हिसाब से वेरी हो जाएगा, ठीक है। सो आर्मेचर वोल्टेज को ही हम लोग वेरी करेंगे zero to its rated value of speed, okay. तो दूसरा चीज़ है एबोव बेस स्पीड जो है इसमें आपका वोल्टेज कांस्टेंट रखनी पड़ती है, वी ए को कांस्टेंट रखनी पड़ेगी, एंड जो फ्लक्स है उसको वीकेनिंग करके by the help of current को हमको डिक्रीज करनी पड़ती है, ताकि जब फ्लक्स यहाँ पे कम हो जाएगी तो स्पीड क्या है वो एबोव बेस स्पीड में चले जाएगी, ठीक है। यहाँ पे है फ्रेंड मोटर कैसे स्पीड पकड़ती है, जैसे कि 50% अगर हम लोग वोल्टेज प्रोवाइड करते हैं तो स्पीड भी 50% होती है। तो ये एक लीनियर फॉर्म कैरेक्टरिस्टिक्स में इसका जो प्लॉट किया जाता है, ठीक है। तो ये वाला देख लीजिए Constant Torque zone है, ठीक है। यहाँ पे मोटर कांस्टेंट यानी फुल फ्लक्स इसमें रहेगी, ठीक है, ताकि इस ये Constant Torque zone कहलाएगा। इसमें वोल्टेज को ही इसका रेटेड वोल्टेज के अंदर ही वेरी करेंगे। So base speed corresponds to full armature voltage and full flux phi, okay. DC motor can operate at rated torque, ठीक है, रेटेड Torque में ऑपरेट करेगी at any speed up to base speed, ठीक है। अप टू बेस स्पीड के अंदर इसको वेरी करना पड़ेगा।
By selecting the appropriate value of armature voltage, this is often referred to as constant torque region, ठीक है। इसको Constant Torque region ही बोलते हैं हम लोग। ये, ये हो गया फ्रेंड एक चीज़। एंड दूसरा चीज़ है जो Constant Power zone, इसके पास हम लोग चलते हैं। ये वाला देख लीजिए, Constant Power zone में मैं ऑलरेडी पहले बता दिया कि आपको वोल्टेज में कुछ हाथ नहीं लगाना है, वोल्टेज को फुल वोल्टेज अप्लाई कर दो। जो फ्लक्स है, फील्ड फ्लक्स है, उसको वीक करना है by the help of decreasing current, ठीक है, यही चीज़ लिखा है। कुछ एप्लीकेशन है, some application require the motor to be operated above speed, ठीक है, अबव स्पीड चलाने की ज़रूरत पड़ती है। सो वहाँ पे आर्मेचर वोल्टेज जो है can not be higher than the nameplate voltage, वो जितना ही है उतना ही हम लोग को अप्लाई करना पड़ती है। So another method to increasing speed is to weaken the field flux, field flux को वीक करना पड़ती है, ठीक है। So weakening the field flux reduces the amount of torque, वहाँ पे Torque का अमाउंट जो है रिड्यूस हो जाएगी, ठीक है। So motor can be produce जो है Torque वो बहुत कम प्रोड्यूस करती है। So application that operate with the field weakening must require less torque at higher speed. So यहीं पे फ्रेंड एक चीज़ फार्मूला है आप लोग को याद रहेगा, जो P equals to two pi N T upon sixty, ठीक है। Two pi N T, N मतलब स्पीड हो गया, टी Torque हो गया। सो इस फार्मूला से अगर आपका एन अगर सबसे ज़्यादा बढ़ जाएगा यानी अबव स्पीड एंड Torque अगर घट जाती है तो power क्या है वो कांस्टेंट रह जाएगी, एक बढ़ेगी और एक घटेगी, यानी दोनों का मल्टीप्लिकेशन आपको कांस्टेंट फॉर्म में मिलेगा, ठीक है। तो इसीलिए इसको हम Constant Power zone बोलते हैं। तो नीचे में भी वही चीज़ लिखा है, देख लीजिए। However sorry horse power is said to be constant because N increases and torque जो है डिक्रीजेस इन प्रोपोर्शन, ठीक है। प्रोपोर्शन बेसिस पे वो लोग कम बेसी होते हैं, ठीक है। सो इसलिए ये हो गया Constant Torque zone एंड ये हो गया आपका Constant Power zone, ठीक है, by decreasing the flux field weakening, ठीक है। सो फ्रेंड यही था constant torque and constant power zone, क्या क्या है ये, बहुत ईजी चीज़ था ये, ठीक है, लेकिन ये जानना बहुत ज़रूरी था सबके लिए। So thank you friends.